Hello everyone, welcome to StudyIQ. StudyIQ के इस वीडियो में हम बात करेंगे जोगिंदर War memorial के बारे में। अभी अभी arunachal pradesh में जोगिंदर War memorial का इनॉग्रेशन किया गया। ये बमला अरुणाचल में बना है। सो, हम जोगिंदर सिंह के बारे में जानेंगे, ये कौन थे और इन्हें param vir chakra क्यों मिला था। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूं कि इनमें से कौन सा माउंटेन पास है जो arunachal pradesh में नहीं है? जलेपला, सेला पास, बोमडिला पास या दिहांग पास, इनमें से कौन सा arunachal pradesh में नहीं है? वीडियो का मैं आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर इस वीडियो के एंड में दूंगा। सो, अभी अभी 1962 जो भारत और चाइना के बीच में वॉर हुई थी, उसके हीरो subedar joginder singh, उनका एक मेमोरियल बना है और ये arunachal pradesh में बमला में बना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पेमा खंडू हैं, arunachal pradesh के मुख्यमंत्री। ये इन्हें, इनका जो स्टैचू है उसको सैल्यूट दे रहे हैं। सो, subedar joginder singh कौन थे? subedar joginder singh जो हैं, इन्हें indian army के लोग प्यार से बाबा बोलते थे और ये सूबेदार पोजीशन पे थे। ये sikh regiment जो फर्स्ट बटालियन थी sikh regiment, उसमें थे और इन्हें param vir chakra मिला था अपनी 1962 में हीरोइक्स के लिए, अपने सुप्रीम सेक्रीफाइस के लिए, जो इन्होंने इंडिया चाइना वॉर में अपना सेक्रीफाइस दिया था। सो, अभी जो war memorial बना है ये बाकी जो जवान हैं हमें हमारे, उन्हें भी इंस्पायर करता रहेगा। People's Liberation Army of China, इन्होंने एक अटैक किया था, दे लॉन्च्ड एन ऑफेंसिव, ये बात है 1962 की, और उस वक्त चाइना की आर्मी से लड़ते हुए इन्होंने शहादत दी। indian army ने एक सेरेमनी ऑर्गेनाइज की थी ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर को, ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर 2020, क्योंकि 23 अक्टूबर को ही बैटल हुई थी, battle of tongpen la, या जिसे बैटल ऑफ बमला भी बोलते हैं। तो इसमें जो कुलवंत कौर हैं, subedar joginder singh की बेटी, उन्होंने इनॉग्रेट किया ये War memorial. यहाँ पे ये सबसे राइट में जो खड़ी हैं ये हैं कुलवंत कौर। ये पूरी फैमिली है subedar joginder singh की। अब मैं आपको बताता हूं पूरा वृतांत हुआ क्या था। सो, subedar joginder singh है जो हैं, इन, इनका जन्म पंजाब के मोगा में हुआ था और इन्होंने काफ़ी कम उम्र में ही ब्रिटिश indian army को 1936 में ज्वाइन कर लिया था और ये sikh regiment में फर्स्ट बटालियन में सर्व करते थे। उसके बाद जब बैटल स्टार्ट हुई, इसे बोलते हैं battle of tongpen la, तो बमला एक्सेस में चाइनीज आर्मी ने इन्वेड कर दिया। और चाइनीज आर्मी का जो पर्पस था वो ये था 23 अक्टूबर को कि वो तवांग को अपने पूरी तरह से कब्जे में कर लें। तवांग arunachal pradesh में है और भूटान और तिब्बत बॉर्डर से दोनों से लगता है तवांग। चाइना ने एकदम से जो भारत और चाइना के बीच डिप्लोमेसी चल रही थी उसको इग्नोर किया और नमका छू नाम की जो पोस्ट है उस पर अटैक कर दिया। ये नमका छू जो है ये एक रिवर का नाम है, तो नमका छू पोस्ट बनी हुई है वहां पे, अचानक अटैक कर दिया।
उसके बाद चाइनीज आर्मी काफी अंदर तक घुस आई और वो तवांग की ओर जाने लगी बमला एक्सिस के थ्रू। वहीं पे जो तवांग पोस्ट थी वहां पे थे subedar joginder singh और उनकी फौज। लेकिन ये फौज कोई बहुत ज्यादा बड़ी नहीं थी। मैं आपको मैप पे दिखाता हूं, ये अरुणाचल का मैप है, ये लेटेस्ट मैप है अरुणाचल का जो अरुणाचल की सरकार ने दिया है। तो इसमें आप देख सकते हैं ये है तवांग डिस्ट्रिक्ट। तवांग डिस्ट्रिक्ट arunachal pradesh के सबसे वेस्ट में है ये, नॉर्थ और वेस्ट में। और यहाँ पे इसका बॉर्डर भूटान से लगता है और ऊपर ये बॉर्डर पूरा तिब्बत से लगता है। सो यहाँ पे तवांग में यहाँ पे कहीं है ये बमला पास, बमला पास। उसके बाद बमला पास अगर आप एक बार क्रॉस करेंगे तो फिर आप सीधा तवांग में काफी अंदर तक आ सकते हैं। तो बमला पास को क्रॉस करके जो चाइनीज आर्मी है वो तवांग में एंटर कर गई थी। वहीं पे तवांग पोस्ट है और तवांग पोस्ट पे जो सूबेदार, subedar joginder singh हैं वो अपने सिर्फ 20 मैन के साथ वहां पे तैनात थे। तो वो लीड कर रहे थे उन्हें, एक छोटा सा प्लाटून था जिसमें sikh regiment के सिर्फ 20 जवान थे। चाइनीज आर्मी ने जो टेरेन था पूरा उसे अच्छे से स्टडी किया था, उनके पास एडवांस्ड गियर भी थे, लेकिन जो भारत के जवान हैं उनके पास कोई स्पेशल विंटर गियर वगैरह नहीं थे, यानी विंटर के लिए कोई अलग से कोई स्पेशल पोशाक वगैरह कोई नहीं थी। और उन वो आउट नंबर भी हो गए थे, यानी चाइना के जो जवान थे वो बहुत ज़्यादा थे और भारत में के सिर्फ, सिर्फ 20 सिख जवान थे। तो सूबेदार सिंह उन्होंने कहा एक बार कि कोई फायर नहीं करेगा जब तक चाइना के लोग काफ़ी अंदर तक ना घुस आएं, यानी कि वो क्लियर रेंज में आ जाएं, ठीक है, आर्टिलरी रेंज में आ जाएं। उसके बाद इसमें दो रिस्क भी था, क्योंकि अगर चाइना के जवान बहुत अंदर तक आ जाते तो उसमें रिस्क भी था कि अगर हम उन्हें ना रोक पाएं। लेकिन सूबेदार सिंह एकदम कॉन्फिडेंट थे और जैसे ही चाइना की जो आर्मी है, People's Liberation Army of China, वो काफ़ी अंदर तक आई तो उन्होंने काफ़ी एम्यूनेशन जितना भी था उनके पास, बहुत ज़्यादा तो नहीं था, वो सारा लॉन्च किया चाइनीज़ आर्मी के ऊपर और उनके पचास जवान उन्होंने मार दिए। चाइनीज़ आर्मी के पचास जवान उसमें मार दिए। लेकिन ऑब्वियसली उन्हें खुद भी गोली लगी, उनकी थाई में गोली लगी एक, और उसके बाद वो कैप्चर कर लिए गए एक प्रिजनर ऑफ वॉर की तरह। उसके बाद जब उनको गोली लगी भी थी उस दौरान भी वो चाइनीज आर्मी के ऊपर लगातार हमला करते रहे, लगातार गोलियां दागते रहे और आईबी रिज को वो डिफेंड उन्होंने किया। तो चाइनीज आर्मी जो है वो तवांग में उनको एक्सेस नहीं मिल पाई और उन्हें फिर वापस हटना पड़ा। इन ये प्रिजनर ऑफ वॉर थे तो ये चाइना की कैप्टिविटी में थे, चाइना ने इन्हें बंदी बना लिया था और वहीं कैप्टिविटी में ही इनकी डेथ हो गई थी क्योंकि जो गोली लगी थी उनकी वजह से। इनकी बहादुरी के ऊपर कई सारे धारावाहिक और फिल्में बनी हैं, जैसे अभी दो साल पहले एक फिल्म आई थी जिसमें गिप्पी गरेवाल ने इनकी भूमिका निभाई थी। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट अध्याय था और ज़्यादातर इस तरह की चीज़ें हमारे स्कूल बुक्स में भी नहीं पढ़ाई जाती। तो param vir chakra जो हमारे हीरोज़ हैं उस पर हमने एक स्पेशल सीरीज़ भी बनाई है StudyIQ पर, जिसमें हमने सबके बारे में डिटेल में बताया है कि उनकी जो ऐसी क्या बहादुरी थी जिसके लिए उन्हें param vir chakra मिला। सो, जोगिंदर सिंह जी आ, का जो एक स्टैचू है वो परम योद्धा स्थल नेशनल War memorial में भी है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे आ, subedar joginder singh sikh regiment, और परम योद्धा स्थल वो जगह है जहाँ पे param vir chakra विजेताओं का, आ, का को सम्मानित किया गया है राष्ट्रीय युद्ध स्मारक नई दिल्ली में। सो, ये था हमारा वीडियो जोगिंदर War memorial जो अभी इनॉग्रेट हुआ है बमला में। मैं चाहता हूँ आप भी इनके बारे में सबको ज़रूर बताएं, आपके सर्कल में जो लोग हैं जो इंस्पायर होंगे इनसे। और बाकी अगर आप चाहते हैं param vir chakra विजेताओं की जो लिस्ट है मैं आपसे शेयर करूं, तो नीचे मैंने आज जो पिंड कमेंट है उसमें लिंक दे दिया है, जहां पे हमने सारे param vir chakra विजेताओं की जीवनी डिटेल में कवर की है। Thank you for watching StudyIQ.